नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को गरीबों के हक हुकूक की लड़ाई लड़ने वाले नेता के रूप में जाना जाता है और राष्ट्रीय जनता दल ने अब उनका वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे का एक वीडियो जारी करके यह बताया है कि कैसे lalu yadav ने गरीबों के लिए एक प्रेरणा स्रोत बनने का काम किया और कैसे उन्होंने गरीबों को प्रेरित किया कि आपकी बुनियादी ज़रूरतों की जो पूर्ति है वह तभी संभव है जब आप शिक्षा के अधिकार को समझेंगे। दरअसल lalu yadav को लेकर के बार-बार यह बातें कही आती हैं कि lalu yadav ने bihar में अलग-अलग तरीके से व्यवस्थाओं को कुंद किया, उन्होंने शिक्षा को बदहाल किया। तो एक तरीके से इन तमाम चीज़ों का अब राष्ट्रीय जनता दल ने उनका एक वीडियो साझा करके जवाब दिया है, जिसमें lalu yadav एक जनसभा को संबोधित कर रहे हैं और वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में एक जनसभा को संबोधित करते हुए lalu yadav bihar के मुख्यमंत्री के तौर पर भामाशाह को लेकर के एक संबोधित कर रहे हैं और इस दौरान वो बता रहे हैं कि कैसे bihar के गरीब गुरबे अगर शिक्षा के महत्व को समझते तो उससे उनकी भलाई होगी, उससे उनका जो है बेहतरी होगी और उनसे वे समाज में सशक्त होंगे। दरअसल लालू प्रसाद यादव भामाशाह और शिक्षा के महत्व को समझाते हुए उस वीडियो में कह रहे हैं कि भूखे रहना, प्यासे रहना, कंजूसी मत करना, जितना सामर्थ्य हो उतना में भामाशाह बनना और पेट काट कर अपने बेटे बेटियों को पढ़ाना। जब तक ये बच्चे बच्चियां पढ़ेंगे नहीं तब तक वे मकड़जाल को समझेंगे नहीं। और लालू प्रसाद यादव यह सब वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में तेली महारैली को संबोधित करते हुए कह रहे हैं और इस दौरान वे भामाशाह और शिक्षा के महत्व के लिए लोगों को प्रेरित कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर राष्ट्रीय जनता दल द्वारा lalu yadav का डाला गया यह वीडियो अब काफी वायरल हो रहा है और इसमें लालू प्रसाद यादव उस दौर में bihar के मुख्यमंत्री के तौर पर गरीबों और विशेषकर जो तेली समाज है उस समाज को संबोधित करते हुए उन्हें शिक्षा के महत्व के लिए जागरूक कर रहे हैं। दरअसल उन्नीस सौ नब्बे में जब लालू प्रसाद यादव bihar के मुख्यमंत्री बने तो उस दौर में bihar में मंडल और कमंडल की लड़ाई भी देखने को मिली, यानी कि आरक्षण के समर्थक और आरक्षण के विरोध में एक लंबी लड़ाई उस दौरान देखने को मिली। lalu yadav जो उस दौरान आरक्षण के समर्थक नेताओं में थे, उनकी वो उससे लोकप्रियता बढ़ी और बाद में उन्होंने जो यह वर्ष उन्नीस सौ में भामाशाह जयंती के दौरान लेकर के यह एक संबोधन किया था, उस संबोधन में भी वह यही बता रहे हैं कि कैसे देश में आरक्षण की पद्धति के लागू होने से गरीब गुरबों की भलाई हुई है, कैसे अब इसे और बेहतर बनाया जाए। और इसके लिए ही लालू यादव शिक्षा के महत्व को समझाते हुए भीड़ को संबोधित कर रहे हैं। तो लालू यादव ने जो उस वक्त बातें कही थी कि अगर आपको बेहतरी करना है तो अपना पेट काटिए, अपने लिए बेहतरी के लिए, अपने समाज की बेहतरी के लिए, बच्चों की बेहतर परवरिश के लिए उन्हें शिक्षित बनाइए। और जब आप उन्हें शिक्षित बनाएंगे तभी आप व्यवस्था के मकड़जालों को समझेंगे। यानी कि लालू यादव समाज के तमाम लोगों को उस वीडियो में यह संदेश दे रहे थे कि कैसे शिक्षा से ही कोई समाज सशक्त हो सकता है। संयोग से वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से अब वर्ष 2023 आ चुका है और इन तमाम दौर में अगर हम bihar में शिक्षा की स्थिति और तमाम अन्य चीज़ों को देखें तो bihar में सरकारी शिक्षा की स्थिति दिन ब दिन बदतर हुई। bihar में जो पलायन की स्थिति है वह भी आज तक बरकरार है और शिक्षा को लेकर के एक बड़ा वर्ग जो इसमें कि विशेष तौर पर एक तरीके से कहा जाए तो गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोग हैं, वह आज भी वंचित हैं। तो जिस सपने को लेकर के लालू यादव वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में तेली महासभा के आयोजन को संबोधित करते हुए लोगों को जागरूक कर रहे थे, आज एक लंबे अरसे के बीतने के बाद भी, यानी कि करीब करीब तीन दशक उनके उस संबोधन को बीते हुए हो चुके हैं, लेकिन तीन दशक के बाद भी bihar के लिए वे चुनौतियां आज भी बरकरार हैं, जिन चुनौतियों को लेकर के लालू यादव तेली महासभा की बैठक में उस जनसभा को संबोधित करते हुए लोगों को शिक्षा के लिए जागरूक कर रहे थे। तो महत्वपूर्ण यह है कि तीस वर्षों में क्या bihar बदला और आज राष्ट्रीय जनता दल ने कुछ वही उस वीडियो को एक साझा करके एक संदेश दिया है कि लालू यादव का यह संघर्ष आज का नहीं बल्कि पिछले कई दशकों का है और यह दशकों का संघर्ष आज भी अनवरत लालू प्रसाद यादव और राष्ट्रीय जनता दल की ओर से जारी है।